Hello students, next हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर टू। क्या कह रहा है देखो, इवैल्यूएट द फॉलोइंग LIMITS। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, वही जो फंडा हमने लास्ट क्वेश्चन में अप्लाई किया था वही करेंगे, बट एक यहाँ पर थोड़ा सा चेंज हो गया। क्या चेंज हो गया है, अगर मैं यहाँ पर डायरेक्ट मेथड अप्लाई करता हूँ जो हमने लास्ट वन में किया, ऊपर वाले के लिए सेपरेट लिमिट, नीचे वाले के लिए सेपरेट लिमिट, तो यहाँ पर डिनोमिनेटर जीरो हो जा रहा है। कैसे, देखो अगर यहाँ पर टू अगर अपन पुट करेंगे एक्स के लिए तो टू का स्क्वायर फोर होगा, फोर माइनस फोर कितना हो जाएगा जीरो, तो अपना जो है कंक्लूजन रॉन्ग निकल के आ जाएगा, डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा, नॉट पॉसिबल वाली कंडीशन में आ जाएंगे अपन, नॉट एग्जिस्ट वाली कंडीशन में आ जाएंगे। तो इससे बचने के लिए अपन यहाँ पर क्या यूज करते हैं, एक न्यू मेथड यूज करेंगे हम यहाँ पर, फैक्टोराइज। क्या करेंगे अपन, इसको फैक्टराइज करेंगे। फैक्टराइज जो अपन नाइन्थ क्लास में टेंथ क्लास में पढ़ रखा है बिल्कुल सेम वही है। कैसे करेंगे फैक्टराइज, देखो फर्स्ट केस आपको दे रखा है यहाँ पर limit x tends to two, three x square minus x minus ten upon x square minus four, ठीक है। अब देखो ऊपर वाले कैसे फैक्टर बनाना है मुझे, कैसे बनाऊंगा मैं, देखो यहाँ देखो साइड में three x square minus x minus ten है वैल्यू, तो आपको पता है थ्री टेन सा थर्टी होता है, थर्टी लेना, सिक्स फाइव सा थर्टी, तो नेगेटिव का सिक्स एक्स ले लेता हूँ, पॉजिटिव का फाइव एक्स ले लेता हूँ, ठीक है। नेगेटिव का वन एक्स बच जाएगा, कॉमन लो इसमें से थ्री एक्स कॉमन निकाला, इसमें से तो कितना बचा एक्स माइनस टू बचा, थ्री टू सा सिक्स, यहाँ पर भी एक्स माइनस टू है तो यहाँ पर फाइव बचा, फाइव एक्स, फाइव टू सा टेन, देखना कितना हुआ ये एक्स माइनस टू हो गया ये, और थ्री एक्स प्लस फाइव हो गया ये, है ना। अब आप इसको अप्लाई कर दो, यहाँ पर देखो इसको मैं थोड़ा चेंज कर दूं क्या, limit x tends to two, देखो ये ऊपर वाली वैल्यू इसकी जगह तो अपन पुट कर देते हैं एक्स माइनस टू और थ्री एक्स प्लस फाइव, नीचे जो वैल्यू है यहाँ देखो एक्स स्क्वायर माइनस फिर टू का होल स्क्वायर लगा दिया। अब देखना limit x tends to two, ये एक्स माइनस टू हुआ, ये थ्री एक्स प्लस फाइव हुआ, डिनोमिनेटर में एक्स प्लस टू और एक्स माइनस टू, ये दोनों हो गए कैंसिल आउट। क्या बच गया मेरे पास फाइनली, देखो मेरे पास बच गया only limit x tends to two, three x plus five x plus two. अब आप ये चीज करके देखो लिमिट वाली वैल्यू नहीं होगा आपके पास जीरो। अब मुझे क्या करना है, डायरेक्टली लिमिट लगा दो अपनी, है ना, चाहो तो ऊपर नीचे सेपरेट करके लगा दो, डायरेक्टली लगा दो, एक ही बात है। अगर अपन लिमिट लगाते हैं तो three multiply two plus five upon two plus two, three two जा सिक्स प्लस फाइव अपॉन में फोर, कितना हो गया ये इलेवन अपॉन फोर। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है भाई सभी को? So this is complete part one example number two के लिए। नेक्स्ट देखते हैं सेकंड पार्ट, आ जाओ। अब सेकंड पार्ट में क्या करना है भाई, सेम वही वाला फंडा करेंगे हम, x tends to one, two x minus three root x minus one upon में two x square plus x minus three, ठीक है। फैक्टर करना नीचे वाले का, two x square plus x minus three है, ठीक है। टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाता है मेरे पास, तो सिक्स कैसे आ जाएगा मेरे पास, थ्री और टू से, तो ये थ्री एक्स हुआ और ये नेगेटिव का टू एक्स हुआ, थ्री टू ज़ा कितना हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, नेगेटिव का सब्सट्रैक्ट करने पे ये हो जाएगा, कॉमन लो थ्री एक्स आगे लिख लो, टू एक्स वैसे लिख लो, ज़्यादा इजी रहेगा। नेगेटिव का टू एक्स और पॉजिटिव का थ्री एक्स है ना। कॉमन निकालो, टू एक्स कॉमन निकाला, वही वाली चीज़ है, बस आगे पीछे करके रख दिया है मैंने कॉमन निकालने के लिए ना। थ्री में से टू गया वन एक्स और मल्टीप्लाई किया तो negative six x, six x, two x common निकाला, x minus one, again x minus one है, प्लस का थ्री एक्स और ये नेगेटिव का three, x minus one, two x plus three. अब लिख दो आप इसके पेयर यहाँ पर as it is, limit x tends to one, ऊपर वाली वैल्यू तो एज इट इज है रूट एक्स माइनस वन, नीचे वाली वैल्यू की जगह हम एक्स माइनस वन पुट करेंगे, two x minus three put करेंगे, नहीं प्लस सॉरी। अब देखो अगर यहाँ पर नेगेटिव होता तो ये दोनों इजीली कैंसिल आउट होते, लेकिन ऐसा नहीं है, तो फिर अपन को यहाँ पर कुछ और जुगाड़ बनाना पड़ेगा, है ना। तो बनाओ two x minus three root x minus one upon में आ जाओ, इस एक्स की जगह मैं रूट एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ और वन की जगह वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना। ठीक है भाई, लिख दिया अपन ने ऐसा एक्स टेंड्स टू वन। अब देखो two x minus three root x minus one divide में, अब देखो यहाँ a square minus b square लग रहा है आपको ये, तो ए माइनस बी और ए प्लस बी और टू एक्स प्लस थ्री। अब देखो माइनस वन ये कैंसिल आउट, क्या बच गया फाइनली आपके पास, देखो limit x tends to one, ऊपर तो बच गया है two x minus three only, नीचे बच गया है टू एक्स प्लस थ्री और रूट एक्स माइनस वन। अब आपको सिंपली क्या करना है, लिमिट की वैल्यू पुट कर देनी है बस। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ? क्या करना है अपन को, डायरेक्टली लिमिट की वैल्यू पुट कर देनी है। नेगेटिव वाला कट गया ना, ये प्लस वाला बचा है, सॉरी नेगेटिव वाला कट हो गया। अब यहाँ पर आप वैल्यू अगर जैसे पुट करेंगे वन के ऊपर तो ये कितना हो गया, टू माइनस थ्री हो गया, नीचे आ जाओ, यहाँ पुट करूंगा तो टू वन ज़ा टू प्लस थ्री, ये कितना हो गया वन प्लस वन टू, कितना हो गया, ऊपर देखो नेगेटिव वन बचा, नीचे टू और थ्री, कितना हो गया ये फाइव, फाइव टू ज़ा टेन। बताओ समझ में आया क्या? इस तरीके सॉल्व करना है फैक्टराइज मेथड से आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ थर्ड केस पर। यहाँ देखो लिमिट x की power four minus eighty one divide by x tends to three है limit two x square minus five x minus three, factor करो इसके साइड में, टू एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स माइनस का थ्री है ना, टू थ्री जा कितना हुआ, सिक्स हुआ है, तो सिक्स लेके आना है आपको। तो क्या करें, नेगेटिव का सिक्स एक्स ले लेते हैं, पॉजिटिव का वन एक्स ले लेते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव का सिक्स एक्स हो जाएगा और सबट्रैक्ट करेंगे तो नेगेटिव फाइव एक्स हो जाएगा। टू एक्स कॉमन लिया, यहाँ एक्स बचा, कितना हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स एक्स, इधर देखो x minus three plus one, one x minus three है ना, तो ये हो गया x minus three ये हो गया टू एक्स प्लस वन। अब आ जाओ आप इधर, है ना, तो limit x tends to three, इस, इसकी जगह अपन ऐसा करें, x की पावर जो है फोर लिखी हुई है यहाँ पे, है ना, तो इसको एक्स स्क्वायर का स्क्वायर लिख दें, और यहाँ एट्टी वन है, एट्टी वन की जगह थ्री का स्क्वायर का स्क्वायर पुट कर दे। थोड़ा समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, टू टू ज़ा फोर ही तो होता है, थ्री की पावर फोर ही तो है, एट्टी वन कायदे से देखा जाए तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन। नीचे देखो इसकी जगह हो गया एक्स माइनस थ्री और two x plus one, limit x tends to three. ऊपर देखो अब यहाँ पर ये पूरी वैल्यू आपके लिए एज अ ए है, a square minus b square है, तो क्या होता है formula a square minus b square का, a plus b a minus b, तो x square minus three square हो जाएगा ये, और x square plus three square हो जाएगा ये, है ना। और देखो और चेंज करेंगे अभी तो अपन इसमें, फिर यहाँ देखो ये फिर से a square minus b square लग रहा है यहाँ पे, तो फिर से ये a plus b a minus b, और इसमें कोई चेंज नहीं होगा, ये ए स्क्वायर प्लस नाइन का नाइन ही रहेगा, है ना, थ्री थ्री सा नाइन। डिवाइड में आ जाओ एक्स माइनस थ्री और टू एक्स प्लस वन। अब देखो माइनस थ्री से माइनस थ्री कैंसिल आउट, क्या बच गया मेरे पास फाइनली वो देख लो आप तो, आप ऊपर तो बच गया है x plus three multiply x square plus nine और डिवाइड में बच गया है मेरे पास टू एक्स प्लस वन। अब केवल आपको वैल्यू पुट करनी है लिमिट की थ्री, तो ऊपर थ्री प्लस थ्री हुआ ये, थ्री स्क्वायर प्लस नाइन हुआ ये, नीचे आ जाओ two multiply three plus one, three और थ्री कितना हो गया सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन और नाइन और नाइन कितना हो गया एटीन हो गया। बताओ समझ में आया क्या? आ, अगला देखो ये हो गया आपके पास टू थ्री ज़ा सिक्स और ये कितना हो गया सेवन हो गया ये, बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, ये कितना हो गया वन जीरो एट हो गया, ये कितना हो गया सेवन। अब मुझे बताओ इसमें क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है यहाँ पे? So this is completed part three for example number two. Next आगे बढ़ते हैं अपन, सही है ना, टू थ्री ज़ा सिक्स प्लस थ्री और थ्री ये सिक्स है आपके पास, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन और नाइन हो गया एटीन, एटीन सिक्स ज़ा वन जीरो एट हो गया। ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए आगे देखते हैं फोर्थ केस। अब फोर्थ केस में देखना भाई लिमिट क्या है, रूट टू दे रखा है, ऊपर x की पावर फोर माइनस फोर है, आ, नीचे x square plus three root two x minus eight. इस बार रूट के अंदर आपको फैक्टर निकालने पड़ेंगे, x square plus three root two x minus eight. तो करो, अब आपको पता है एट लाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए, मुझे टू रूट टू को मल्टीप्लाई टू रूट रूट टू कर देना चाहिए। Root two root two two हो गया, एक सेकेंड, टू टू ज़ा फोर ही हो रहा है, तो एक सेकेंड मुझे थ्री रूट टू चाहिए ना, तो एडिशन करेंगे और मल्टीप्लाई करके मुझे एक एट चाहिए यहाँ पर। तो फिर एक काम करो आप, three root two multiply two, अब ठीक है मामला, नहीं नहीं एट तो फिर भी नहीं आ रहा है, क्या हो रहा है, थोड़ी सी गड़बड़ कर दी शायद मैंने ना, टू रूट टू और फिर मल्टीप्लाई रूट टू। अगर इन सबको रूट के अंदर डाल देता हूँ मैं तो two multiply two multiply two multiply two, eight चाहिए ना अपन को, तो फोर मल्टीप्लाई टू से आपके पास क्या आ जाएगा, एट आ जाएगा। मुझे क्या चाहिए, थ्री रूट टू चाहिए। Okay okay okay, wait a minute, wait a minute. देखो ऐसे समझो इस चीज को, हमें यहाँ क्या लेके आना है, थ्री रूट टू लेके आना है, यानी कितने रूट चाहिए मुझे, थ्री रूट टू चाहिए। अब ऐसा का पॉसिबल हो सकता है जब मैं रूट टू को रूट टू को रूट टू को इनको एडिशन कर दूं, है ना, या तो ऐसे समझ लो इस बात को, या फिर मैं कैसे समझ सकता हूँ, इसको फोर रूट टू में से वन रूट टू माइनस कर दूं, है ना, ऐसे भी समझ सकते हैं। तो यहाँ पर दो केसेस बन गए। अगर मुझे एट चाहिए तो फोर रूट टू को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा रूट टू सबसे पहले, तो रूट टू रूट टू कितना हो गया टू, टू फोर से कितना हो जाएगा एट। अगर फोर रूट टू में से माइनस कर दूं वन रूट टू तो मेरे पास थ्री रूट टू बन जाएगा। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर ले रहा हूँ पॉजिटिव का फोर रूट टू एक्स और नेगेटिव का रूट टू एक्स। देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो root two root two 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 four सा एट हो जाएगा नेगेटिव का, और सब्सट्रैक्ट करेंगे तो पॉजिटिव का आ जाएगा। अब आप कॉमन निकालो, अगर मैं एक्स कॉमन निकालता हूँ इसमें से तो कितना बचेगा, x plus four root two बचेगा। यहाँ पर भी x plus four root two आएगा और बाहर मैं नेगेटिव रूट टू कर रहा हूँ, नेगेटिव रूट टू से एक्स से करूंगा नेगेटिव रूट टू आ जाएगा, नेगेटिव रूट टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव का एट आ जाएगा। यानी मेरा फैक्टर क्या बन गया देखना, x plus four root two pair है एक तो, और एक एक्स माइनस रूट पेयर है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देना, कंफ्यूजन था। अब यहाँ देखो x की पावर फोर है तो मैं ऐसा लिख दूं एक्स स्क्वायर की पावर स्क्वायर माइनस फोर के लिए यूज कर लेते हैं अपन टू की पावर टू। नीचे देखो इसकी जगह मैं x plus four root two लिख दूं और इसकी जगह x माइनस रूट टू, ठीक है। अब देखो a square minus b square है तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर प्लस टू और ए स्क्वायर मतलब a plus b a minus b है ना, तो ये पूरा वैल्यू ए हो गया और ये माइनस टू। नीचे आ जाओ x plus four root two, अभी भी मेरे पास ऐसा पेयर नहीं मिला है मेरे को जो कैंसिल आउट होता हो, तो मैं क्या करूंगा इस टू की जगह रूट टू का होल स्क्वायर लगा देता हूँ। क्या किया मैंने, इस टू की जगह रूट टू का होल स्क्वायर लगा दिया। उससे क्या होगा देखना, उससे ये होगा यहाँ पर, यहाँ ऊपर एक्स स्क्वायर प्लस टू ठीक है, यहाँ पर x square minus root two का स्क्वायर मतलब a square minus b square again लग जाएगा, एक्स प्लस रूट टू और एक्स माइनस रूट टू हो जाएगा ये अगेन, है ना। और नीचे देखो x plus four root two और एक्स माइनस रूट टू, फिर से ये दोनों हो गए कैंसिल आउट। फाइनली मेरे पास जो वैल्यू बचेगी वो देखना आप, तो वो इंटरेस्टिंग रहेगी हमारे पास आंसर में, x square plus two x plus root two, नीचे आ जाओ x plus four root two, बस ठीक है, एक कैंसिल। अब रूट टू की वैल्यू पुट कर दो, देखो यहाँ पर x की जगह रूट टू का स्क्वायर करूंगा तो टू प्लस टू बचेगा, और यहाँ रूट टू पुट करूंगा तो root two plus root two कितना हो गया, टू रूट टू हो गया। नीचे आ जाओ, यहाँ रूट टू पुट करेंगे तो फोर रूट टू और वन रूट टू कितना हो गया, फाइव रूट टू हो गया। क्लियर हो रहा है ना? टू और टू कितना हो गया, four multiply two root two upon five root two. अब ये मल्टीप्लाई में है तो रूट टू से रूट टू कैंसिल हो गया ना यार, तो कितना बचा आंसर बीच में लिख रहा हूँ, फोर टू जा एट अपॉन फाइव। बताओ क्या समझ में नहीं आया, थोड़ा फोकस करके देखना, वापस रिवाइव कर लेना अगर कोई क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन क्रिएट लगे तो, बाकी आसान है, आ जाएंगे। सिंपली फैक्टराइजेशन यूज कर रहे हैं अपन। एग्जाम्पल नंबर टू कंप्लीट। और कोई डाउट लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। लेक्चर पसंद आया तो प्लीज यार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर थ्री पर।